आज बना रहे हैं Veg spring roll. दो बड़े चम्मच यहाँ पर हम लेंगे Oil. Oil अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, उसके बाद डालेंगे इसमें जीरा और डालेंगे तीन चार लहसुन की कलियाँ काट करके। जीरा जब तड़क जाएगा उसके बाद आपने डालना है लहसुन, तीन चार कलियों को बारीक काट लेना और लहसुन को अच्छी तरह आपने भूनना है। और एक प्याज, बड़ा जो प्याज है उसको बहुत छोटा छोटा काट करके हमने डाला है। तो अच्छी तरह से सभी चीज़ों को हम भून लेंगे। फ्लेम को रखिएगा लो medium. और ये हमने एक छोटे साइज़ की पत्ता गोभी और तीन गाजर हैं medium साइज़ की ली हैं, तो इनको भी हम डाल करके अच्छी तरह से भून लेंगे। फ्लेम को लो medium ही रखिएगा, ज़्यादा तेज़ मत कीजिएगा। और इसमें डाली है हमने अब काली मिर्च आधा छोटा चम्मच और vinegar डाल देंगे थोड़ा सा इसमें। फ्लेम अभी मैंने यहाँ पर बिल्कुल लो कर रखी है, तो एक बड़ा चम्मच भर के हम डालेंगे इसमें vinegar और डालेंगे soya sauce. तो soya sauce का ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, एक बड़े चम्मच से थोड़ा मैंने कम ही डाला है। और इसमें अच्छी तरह से चला लेने के बाद, अच्छी तरह से मिला लेने के बाद हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और नमक इसमें अभी नहीं डालेंगे, जब ये सब्जियां ठंडी हो जाएंगी उसके बाद नमक डालेंगे, नहीं तो ये पानी छोड़ देंगी। अब एक कप हमने लिया है मैदा और मैदे को अच्छी तरह से हमने घोलना है। नमक डाल लेना थोड़ा सा और इसको अच्छी तरह से पानी डालकर आपने घोलना है। बिल्कुल पतला घोल हमें चाहिए क्योंकि हमें इसके शीट्स बनानी है, रैपर बनाने हैं, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आपने बिल्कुल पतला घोल है वो तैयार करना है। पानी एकदम से ज़्यादा मत डाल दीजिएगा, नहीं तो गुठली पड़ेगी। ये देखिए इस तरह से हमें ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। इस तरह का घोल, बिल्कुल पतला घोल हमें चाहिए। अब हम इसकी शीट बना लेंगे रोल के लिए, veg roll के लिए। थोड़ा सा Oil डालेंगे, ज़्यादा Oil मत डालिएगा। और बस तवे को अच्छी तरह से हम टिश्यू पेपर की सहायता से चिकना कर देंगे। तो हमें ज़्यादा तेल डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है, बस तवे को हमने चिकना करना है। और एक बड़ा चम्मच भर के मैदा डालकर उसको इस तरह से फैला देना और फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल लो रखनी है आपने। और थोड़ी सी जब शीट है हमारी एक साइड से पक जाएगी तब हम निकाल लेंगे। और जिस में आप ये शीट्स निकालोगे वो थाली पहले से ही आप चिकनी करके रख लेना। अगर आप चिकनी नहीं करो, करोगे तो ये शीट्स हैं वो चिपक जाएंगी। अब देखिए पक गई है, आपको दिख रही होगी वीडियो में। तो जैसे ही ये शीट्स पक जाएंगी वैसे ही हम एक थाली में निकाल लेंगे इसको। थाली मैंने पहले से ही चिकनी करके रखी हुई है, तेल लगा के रखा हुआ है। अगर तेल थाली में नहीं लगाएंगे तो शीट्स है वो थाली में चिपक जाएगी, फिर निकलेगी नहीं। तो बस इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से शीट्स बना बना कर रखते जाएंगे।
और यहाँ जो हमारी फिलिंग है ये ठंडी हो गई है, अब इसमें मिला देते हैं नमक। गरम में मत मिलाइएगा, नहीं तो सारी सब्जियाँ पानी छोड़ देंगी। तो नमक मिला दिया अच्छी तरह से। और अब जो हमारी शीट है उसमें हम ये अपनी फिलिंग भर के, ना कम ना ज़्यादा, तो जैसा वीडियो में आप देख रहे हैं इस तरह से इसकी शेप बना लेना। ये देखो इस तरह से साइड से आपने फोल्ड करना है, फिर इस तरह से। तो अगर आप गरम-गरम शीट में भरते हो ना तो आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर शीट्स आपकी ठंडी हो जाती हैं तो फिर थोड़ा सा मैदा का जो घोल है वो बना लेना और चिपकाने के लिए वो लगा लेना। पर अगर एक जना शीट बनाता जाए और एक जना भरता जाए ना तो आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि गरम-गरम ये आसानी से चिपक जाएगी। और जिधर से आप बंद करोगे ना उस साइड को नीचे रखना, तो ये बिल्कुल चिपक जाएगी, कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। बस इसको हम फ्राई कर लेंगे। अच्छा गोल्डन सा प्यारा सा कलर आ जाए सुनहरा, इतना आपने फ्राई करना है। एक बार जब ऑयल गर्म हो जाए तो फ्लेम को आप मीडियम करके इनको अच्छा क्रिस्पी सा फ्राई कर लेना। बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, घर में बनाइए इनको। बाज़ार का खाने से अच्छा कम से कम ये तो रहता है ना कि घर में हम कौन से तेल में इनको फ्राई कर रहे हैं। बाज़ार में तो इतना काला काला सा पता नहीं कब तक उसमें फ्राई करते रहते हैं, तब बनाते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो औरों को भी शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में।